Why is important today? Daily facts today I discussed 3 days importance. पकरने में सहायता करती है. 3. नागरिकों को सुरक्षित रखने में मदद करती है. 4. समाज में कानूनों और नियमों के बारे में जागरुक्ता फैलाती है. 5. नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करती है. 21 अक्टूबर नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा गठेत 21 अक्टूबर विश्वा आयोडीन अल्टा दिवस इस दिन का उद्देश्य लोगों को आयोडीन के महत्व को समझाना और आयोडीन समबंधित स्वास्थे समस्याओं के बारे में जागरूप करना है. आज का हेल्थर टिप्स आयोडीन के स्वास्थे फायदे. 1. 21 अक्टूबर विहार के प्रथम मुख्यमंत्री, स्वतंत्रता सेनानी एवं समाज सेवी बिहार के सरी. डॉक्टर श्रीकृष्ण सिन्हा जी की जयनती पर उन्हें भावपूर्ण नमना. 21 अक्टूबर पंजाब के भूतपूर्ग मुख्यमंत्री वत अमिलनाडू, उत्त आए, हम हमारी सशस्त्र बल के जवानों के साथ मिलकर देश को बहतर बनाने का प्रयास करें. 20 अक्टूबर देश की सभी माताओं बहनों एवं खाना बनाने वालों को अंतराश्ट्रिय शेप दिवस की हार्दिक शुब कामनाएं. 20 अक्टूबर विश्व औस्टियोपरोस एक मजबूत हर्दी सनरचना से अपने जीवन की गुनवत्ता में सुधार करें, स्वस्त रहें और सुरक्षित रहें. 20 अक्टूबर अंतराश्ट्रिय हवाय यातायात नियंत्रक दिवस पर हवाय यातायात कर्मचारियों को सलाम वय यात्रा सुरक्षित और सुविधाजन बनाने के लिए उनका शुक्रिया. 20 अक्टूबर भारत के पूर्व क्रिकेट खिलारी एवं अमरित्सर लोग सभा सीट के पूर्व सांसद. नवजोट सिंग सिध्धु जी को जनम दिन की हार्दिक बधाई. 20 अक्टूबर विश्व सांखी की दिवस. हम सभी को ये याद चाहिए कि आंकडे केवल संख्याएं नहीं है बलकि यह सही योजनाओ और नीतियों के निर्मान में प्रमुक्तत्व भी हैं. 19 अक्टूबर वर्ल पीडियाट्रिक बोन एंड जॉइंड डे. प्रति एक बच्चा जीवन में सर्वोत्तम स्वास्थिका हगदार है. 19 अक्ट धराएं और कई अनुसुचियां है. मजेदार जानकारी भारत दुनिया का सबसे बड़ा गन्ने का उत्पादत देश है और इसका उत्पादन क्रिशी और अर्थ व्यवस्था के लिए अत्यंद महत्वपून है. हर्डियों को स्वस्त रखने के टिप्स 1. दूद, दही, हर पत्तेदार सबजियां और मेवे का सेवन करें. 2. नियमित शारीरिक गतिविधियां, जैसे दौरना और कूबना करें. 3. सुबह साधे 6 से साधे 8 के बीच धूप लें. 4. पर्याप पानी पीकर पोशक तत्वों का संतुलन बनाए रखें. 5. बैठने और खड़े होने की सही मुद्रा का ध्यान रखें. रोचक तत्यों, सांस्कृतिक महत्वा और व्यभारिक चर्चा के लिए हमसे जुड़ें. अधिक सामगरी के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें.